देहरादू में प्रसाशन ने जमीन और भवनों के खरीद फरोक्त में 18 लाग से जादा की स्टाम्प शुल्क की चोरी पड़ी है शुल्क चोरी करने पर साथ लोगों को जुर्माना और ब्याज के साथ ये रकम्ब जमा करवाई है प्रसाशन को शिकायत मिल रही थी कि कुछ म ने स्टाम्प शुल्क चोरी के मामले में कारवाई के निर्देश दिये एडियम वित एवम रजस्प राम जी शरन शर्मा ने बताया कि संपत्यों का मुआइना किया गया जांच में 18,666,226 के स्टाम्प ड्यूटी में कमी पाई गई संबंदित संपत्ती मालिकों पर 8,45,509 रुपए का अर्थ डंड लगाया गया साथ ही 6,24,130 रुपए ब्यास सहित कुल धनराशी 33,46,865 जमा कराने के लिए नोटिस जारी किया गया है अगर ये धनराशी जमा नहीं कराई जाती है तो संबंदित डिफॉल्टर से 10 प्रतीशत धनराशी लिजाएगे परतमान में स्टांप सुल्क में काफी मामले आये हैं और इनका हमने जब जाज किया तो 18,70,000 के आसपास हमारी स्टांप कमी के नोटिस हमने जारी किये थे जिनका इस्पॉर्ट इंस्पेक्शन करने के बाद इसमें 8,45,000 का आर्थ दंड और 6,34,000 का ब्याज लगाके कुल 33,21,000 के इस टांप के मामले अभी तक डिसाइड हुए हैं और जिनमें नोटिस जारी हो चुके हैं और इनको अगर ततकाल जमान ही कराया जाता है तो सम्मनित डिफाल्टर से 10% एक्स्टा लेके लगवक 36,000 रुपे के बसूली अब ये अगली कुछ दिनों में जमा कराई जाएगे मध्यप्रदेश की महिलाओं के आर्थिक सशक्ति करण के उद्धिश से समवेधन शिल मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चौहान द्वारा मुख्यमंत्री लारली बहना योजना का उपहार सभी पात्र महिलाओं को दिया गया है इसके तहद उन्हें प्रतिमाह एक हजार रुपे दिये जाएंगे ये राशी सीधे उनके बैंक खातों में पहुँचाई जाएगे योजना की प्रत्रिया बहसरल और निशुल को है योजना से जुड़ने के लिए बहनों को कहीं भटकने की आवश्यक्ता भी नहीं है दस जून को पहली किस्त बहनों के खाते में आजाएगी एक हजार रुपे या की पहली किस्त योजना से जुड़ी अधिक जानकारी हेलप लाइन नंबर 0755 2700800 एवं वेबसाइट cmladlibehna.mp.gov.in पर राप्त की जा सकती है वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक मिश्लेश हम करते हैं सट्यका अनवेशा दखल नियूस आपके हक्त में आप देख रहे हैं दखल नियूस